कि अजी बेटा कि लेटा स्टार्ट विद एक्सराइज बेटा 6.3 फॉर्स्ट कोश्चन जो मेरे पास दिया हुआ है मैं बार-बार कह रही हूं कि आपको क्रिटीरिया जरूर पता होने चाहिए क्योंकि पेपर में वन कोशन इस पर भी बेस बनता है कि क्रिटीरिया बताइए किस क्रिटीरिया से ट्रेंगल सिमिलर होती है अपके एकजाम में ये बहुत बार कोश्चन पूचा जाता है कि किस क्रिटीरिया से हमारे पास स्ट्रेंगल जो होे वह। कॉंकрийरेंट है आप से यह पूछ लिया जाता है कि साईट साइट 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 से और क्यों साग डिए एंगल एंगल से जिसको दो एंगल्स आप एंगल एंगल भी क्रिठीरिया कह सकती है ओके इस यहां पर आरेच कोई क्रिठीरिया नहीं होता वो के वो कॉंगरेंसी का है सिमिलारिटी का नहीं है चलिए बेटा आफ फर्स मेरे पासे स्टेट विच पियर अफ जोगे फिगर 6.34 आप सिमिलर राइट सिम्लारीटी क्रिटीरिया उस्ट वाइड यू फॉर आंस्ट गोश्ट अन अल्सु राइड दपियर फ्रेंगल्स इना सिम्बॉलिक फॉर्म ऑविस आप से क्रिटीरिया आप उचा जाए और सिरफ यह पूचा जाए कि राइट इन सिम्बॉलिक फॉर्म जब तक आपको प्रटीरिया नहीं पता होगा आप सिम्बॉलिक फॉर्म लिखनी मुश्किल हो जाती है क्योंकि हमें नहीं पता चलता कौन सा पॉइंट इस पॉइंट के पॉर्सपॉंडि चलिएा नहीं वर्दर, वर्स मेरिपासे म A B C this is 60 80 and 40 now the next triangle मेर पास P Q R 80 60 40 and the clear cutter 80 60 60 41 you can write by A A criteria या by A A A criteria one is the same thing and what do you have to write here again that is आपको बताना है symbolic form में triangle A corresponds to P है है ना B corresponds to Q and C corresponds to that means triangle A B C similar to P Q R अक और पाट कर लेते हैं ताकि आप लोगों को पता चल्दा है लेट उड़ू the second part of this question मेरे पास हो है second part is what is given in the second part what is given in the second part side दियो है मेरे पास 1 2.5 3 A मेरे पास 2 दिया हुए अंजी 2.5 or this is C and this is B okay बेदा second figure is given to me देखे बेदा 5 4 6 and this is Q R और P अब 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 अजी साइट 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 से यह है बट हमें सबसे पहले identify करना पड़ेगा की कौन सा किसके corresponding है देखो 2.5 का डबल में देखो तो 5 यह है तू का डबल तीवार और 3 का डबल 6 अब देखो correspondence कैसे देखनी होती है प्लीज सी इट केफुली मुझे इतना पता चल गया बाए SSS criteria से triangles होंगे है वो similar है देखो यह point A यह 2 और 3 के साथ आ रहा है ऐसा point देखना है जो इनके डबल के साथ आ रहा है 4 और इसे 6 तो दाट मीज कौन सा क्यूंड यह कोर्सपॉंड टू क्यूंड एक पोइंट पता चल गया बाकी अपने अप सारे पता चल गया तो फिर कोई टेंशन नियों थी हां जी मैंने यह बोला मैंने एक point fix कर लिया एक के correspondence देखना है मैंने जो लॉजिक बताती हूं एक कौन-कौन सी side के साथ आ रहे तू और थ्री अब मुझे इतना पता कि सारी साइट से डबल आइंस से अब मैंने देखना है टू का डबल फोर फोर इदर ठीक है ठीक डबल 6 यह तो फूर और 6 सो मिलता point कौन सा है क्यूंड यानि एक कोर्सपॉंड टू क्यूंड अब टू का डबल फोर तो यह क्यूंड पता है अब क्या रह गया आठ तो डाट मीज यह आर के और सी किसके कोर्सपॉंड है भी बस यह कुरेक्ट पता होना चाहिए यहां गड़ बड़ी कर गे तो आगे सारी प्रॉब्लम ही आएगी आपके हमां और आप वह करके देख लो जी पी लिया मैंने फाइब और 65 किसके कोर्सपॉंड है 2.5 के 6 किसके कोर्सपॉंड है फ्रीके तो यहां पर सी और पी तो मैंने भी तो वहीं निकाला आप जिससे मर्जी साइकलिक और जिस मर्जी ओर्डर में लेकर चलब दो आंसर वही कोई प्रॉब्लम तो नहीं अब आप लिखोगे ट्रेंगल ए बी सी सिमिलर टू ट्रेंगल क्यू आर पी वाए एस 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 क्रेटीरिया बात समझ आई बटा कोई बच्चा यहां पर सी बी ए लिख देगा अगर वह सी भी ए लिखेगा तो दूसरी साइड पर क्या आएगा पी आर क्यों वह आपने एंसी क्यू में देख रहा है कि कौन सी साइड बन रही है बात समझ आई कोई प्रॉब्लम तो नहीं यहां पर किसी को चलूं आगे हाँ जी नेक्स्ट बेटा अब बाकी पार्ट्स आप ट्राय कर सकते हो आपने देख रहा है कौन सा नहीं हो रहा है इन मेन है सिंबॉलिक फॉर्म और आपको क्रेटीरिया पता होना चाहिए आप कोशन सारे कर सकते हैं नाव लेट उस दू कोशन नमबर टू कोशन नमबर टू में फिगर मुझे दी हूई है बेटा इस दा फिगर गिवन तू में है हां जी ओ ए बी सी डी अबेटा देखें ट्र इसी सिमिलर टू ट्रेंगल ओ बी सी डटमीज ओ ओ की खौरूस्पॉंड है डी बी के कोरूस्पॉंड है सी सी के चेक करो एक सेकिंद ए आना है बाचा ए क्योंकि सी सी के कर उस्पॉंड कभी नहीं हो सकता यहां पर टीके थे अब मेरे पास उसने दिया हुए एंगल बी ओ एक एंगल यह फाइंड आउट करना है दूसरा दी सी ओ एक यह कलकुलेट करना है आफ्टर देन ओ एक एंगल यह फाइंड आउट करना है अजी कुछ एंगल तो डिरेक्ली निकल जाते हैं कोई पार्ण हो यह एंगल अदाम से निकलाएगा लीनियर पेर से कोई प्रॉब्लम नहीं हां जी फिर पैरलर नाइंज की कोई बात नहीं की ऑल्टरनेट इंटीर के आग जी सिमिलारिटी का कोश्चन है सिमिलारिटी में म यहां से कॉर्रस्पॉन से यही पता चलते हैं अगर यह 70 है तो यह 70 होगा आप पैरलर नाइन ऑल्टरनेट इंटीर क्यों नहीं यूज कर सकते क्योंकि आपको यह नहीं बूला गया कि यह लाइन पार्लर वह तो आप वैसे वाइचांज सेम आ गया क्योंकि एक ट्रेंगल नीचे ट्रेंगल ऊपर बनी है तो आप अगर लिखोगे यहां तो रीजन वैसे भी नहीं बताना है बट गलत हो सकता है क्योंकि जरूरी नहीं कि ट्रेंगल नीचे तो यह सेम ही होंगे अगर यही दक्ष एक ट्रेंगल इदर होती एक ट्रेंगल इदर होती तो आप लेकिन सिमिलर दी है तो अगर यह एंगल सेवंटी का है डी पे तो यहां बी पे भी मेरे पास सेवंटी ही आएगा बिकॉस्ट ट्रेंगल जार सिमिलर को के जिए लाइन जब तक पैरलर नहीं दी हो तब तक आप अल्टरनेट नहीं ले सकते हैं पैरलर दी होती तो देन आई विल टेक अल्टरनेट हां जी पैरलर होगी ना यहां आपने पहले सिमिलारिटी से एंगल एक्वल लिया फिर कहां कि यह लाइन पार्लर है पहले थोड़ा दिया हुए बात समधाएं ओके चले आगे तो अब बटा मेरे पास यह सेवंटी हो गया यह एंगल आपने निकाला हुए लीनियर पेर से यह भी एंगल उतना हो गया क्यों वटे कली ऑपसेट एंगल अब यह एंगल पता है यह एंगल पता है अब कोई बच्चा यह भी कर सकता था यह आंगल पता है यह एंगल लीनियर पेर से निकाल लिया इस एंगल को एंगल सम प्रॉपर्टी से निकाले इसको निकाला तो यह इसके सिमिलर वहाँ पर वैसे भी कर सकते हैं कोई हाड एंफास्ट रूल नहीं है इट इस अप टू यू हाव यू आर मैंजिंगे चले बेटा आगे मेरे को लिखके दिखाने की जरूरत तो नहीं है कि क्या आगे छलूंगे चलिये बेन नेक्स नाट्यू स्थोडन मेरे पास होगे कोर्शन नुम्बर 3 कोर्शन नंबर 3 कोर्शन 3 को दाइगोनल एसी एडी डी यूफर टरपीजियम A, B, C, D with the parallel side A, B parallel to D, C intersect each other at O अब उसने काया there is a trapezium A, B C, D okay where A, B parallel to C, D and the diagonal intersect each other at O using the similarity criteria proof that मेरे पास O A over O C is equal to O B over O D कल किया था बिलकुल कंस्ट्रक्शन करके यहां पर उसने का using similarity criteria अब पेपर में तो कभी नहीं आ सकता हाँ पेपर में question कैसे लिखके आ सकता है which similarity criteria will you use to make the triangles जो है similar ठीक है तभी ratios equal आएंगी ना मेरे पास और यह कौन सी दो triangles में आ रही है मेरे पास A, O मेरे पास देखो A, O, B और B, O, C यह दो triangles लोगे ना तो काम खराब हो जाए ठीक है क्यूं मैंने ली किसमें बात बड़ी या चोटी की नहीं है और इसमें यह पार्लर लाइंज है तो पार्लर लाइंज जहां आ गई तो मेरे को वही ट्रंगल रही है दाट्स वाई यूज अपर ट्रेंगल एंद लोगर ठीक है और यह ट्रांसवर्सल होगे उसका बेनिफिट क्या हुआ इस एंगल इस एक्वल टुद दिस एंगल अल्टने इंटिर एंगल And the third angle by angle, angle, angle criteria triangles क्या हो गाई Similar. If triangles are similar then ratios are equal. Ratio of their sides are equal to that's why AO over OC is equal to OB over OD. correct Okay कि आपीजियम के वह इसमें नहीं होता बेटा यहां पर यह प्रॉपर्टी होती है क्योंकि यह पार्लर लाइन्स है तो एंगल एप्लस एंगल दी वह वान एक्टी डिग्री होता है जस्वेकॉस आफ को इंटेडियर एंगल यह जिसको आप कॉंजिकुटिव इंटेडियर ए पार्लोग्राम में ऑपजिट एंगल इकोल होती है ट्रपीजियम में नहीं है ओके चलिए कंटू नेक्स्ट बेटा कोशन नमबर जोगे मेरे पास फॉर्थ जोगे अब देखो मैं आपको कल भी यह बात बोली थी आज फिर रिपीट कर रही हूं कि आपके दिमाग में होना चाहिए कि अगर दो साइज मतलब ट्रपीजियम है तो उसके डाइगनल्स है जो बाइसेक्ट करते हैं तो उनकी रेश्यों आपस में क्या होनी चाहिए इकोल होनी रिजल्ट शुडबी इन यहर्माइड ओके क्लियर प्रूफ जोगे एमसी की उसमें हमें आज पूछा जा सकता है so that's why now come to question number 4th मेरे पास होगे question number 4th में क्या दिया गया है लेटर सी इन जो गये मेरे पास figure figure में क्या दिया हुआ देखें गिवन figure is this T Q R S मेरे पास होगे P और यह angle जी हुए angle 2 और यह angle 1 okay now bada what is given in this question whenever you are over Q S Q T over 3r that is given to me एंगल 1 एक्वास्टो इंगल 2 एंगल 2 एंगल 2 एंगल 2 एंगल 2 एंगल 2 2 आपटा कैसा करें लिए प्लोगी स्कुश्य को एंगी हाझे सबसे पहले अगर मैं देखू मुझे ट्रैंगल कांची सिमिला करें लिए P Q S और A Q R यह बड़ी करना नहीं करना है अब बटा देखें मिझे मुझे स्टाइज कांची Q R बड़ी करें लिए Q S बड़ी करें लिए Q T बड़ी क्रेंगल की बड़ी क्रेंगल की साइट कांची आने चाहिए Q T यहां कांची देए नेकिन मैंने देखा मुझे अंगल 1 इस इकोल तो अंगल 2 ती है Q for that means Q Q is equal to Q and R यानी मेरे पहल zit यहां पी क्या आओ की जहां आयों P exam की. privileged is a तो अगर यह ratio A, यह रहाँ Q R over Q S, हाग इसी थे, Q P over Q P, Q,। त्रैंबल में क्या हो गए? इसमिलर, पिल कुल को लिए पिल को बटोए, को कैगर बेटर, एफ टोब काम कैसी को? आजी नेक्स वेटाफ परसे आपको को साथ में एंगल पॉर्मन रही है एज जब मैंने आपको का रेशियो इक्वल आप ये वला एंगल वहां प्रेंगल के नहीं आए ओ साइड एंगल हो एज एंगल आपकोसित न महां को सुझी दो पयाइंगल के ङुक्वल होगे अगर ऑंगल प्र की जगा की दा Raad कुकि यह सारी लेश्यों मेरी चोटी और बड़ी त्यांगर के पीचिन आ लो साइज की रेश्यों और वीच वारा एंगल अगर इक्वल हो तो वाए साई आगल साइगर क्या हो देगी सिमिल तो तो एक लिए बार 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 चाब गया नेक्स लिए नेक्स नेक्स What is it saying? एलुदेखाव, पुछाटन नमर फिफ्ट देखिये, इन पुछाटन नमर फिफ्ट, it is given that S and T are the points on the side P, R and Q, R of a triangle P, Q, R such that angle P is equal to angle Q, T, S मेरे पास ये ट्रेंगल दिये, that is P, Q, R और S पॉइंट दिया है P, R पे और बेटा मेरे पास Q, R पे मुझे T पॉइंट दिया हुआ है और उसने दिया है एंगल P जो है वो एंगल R, T, S ये एंगल इसके इक्वल दिया है और मुझे का आगया है शो करो ट्रेंगल जोगे मेरे पास R, P, Q जोगे बाट इस सिमिला तो ट्रेंगल जोगे R, T, S वेरी इजी तू दू दू दिस्टोशन जस्टिंक ओवरेट बिलकुल जी एंगल एंगल क्रिटीरिया से कैसे उसने का मुझे सिमिलार करनी है आर, P, Q and R, T, S चोटी ट्रेंगल और बड़ी ट्रेंगल में यह एक एंगल इसके इकोल है और यह आर एंगल क्या है कॉमन तो बाइंगल एंगल क्रिटीरिया ट्रेंगल क्या हो गई सिमिलार यही प्रूफ करना दाना हाल जी आर क्या आर एंड क्यू यह तो इकोल मैंने लिया ही नहीं तो मुझे कॉन सा एंगल दिया है आर टी एस आर टी एस यह एंगल बेटा इस एंगल के इकोल दिया इस ट्रेंगल में जो एंगल है वह इतना है और बडी ट्रेंगल में भी यह एंगल है भूबी इतना है तो एंगल तो सही में ना तो कॉमन ही राना ना नहीं पता चला बिसमों कि अंजी तो इस एंगल इस एकोल इन गरनी उसने सिर्फ यह का है एस पॉइंट पी आर पे पी पॉइंट क्यों आर पे शच दैड यह वला एंगल इसके एकोल है पूली दिमेंशन दिस तो एंगल इस एकोल इंगल इस फिर्स सेकेंड यह एंगल क्या हो गया कॉमन दूनू ट्रेंगल में आ रहे है ना चोर्टी में भी बड़े में तो बैक्स्वाइं समधाई बाद क्लिया चलू आगे चलिए विटा नेक्स वेटा मेरे पास सबको क्लियर हो गया विटा चलिए नेक्स वेटा नेक्स्ट कोशन इस अगर ट्रेंगल्स कॉंगरेंट होती है तो शोर करो मेरे पास उसने की यह दो ट्रेंगल जोंगे वह सिमिलर भी होंगी लेट उस सी कोशन सेक्स्थ इंदा फिगर ए बी सी मेरे पास ए बी सी ट्रेंगल दी वह है और यह डी ए दिया हुए और इसको ज्वाइन किया हुए यह फिगर दी हुए है और इट इस रिटन ट्रेंगल ए बी ए कॉंगुरेंट ट्रेंगल ए सी डी और टू प्रूफ करना है इस बीर ट्रेंगल और बड़ी ट्रेंगल आपस में क्या है इसे मिलर लेकिन दीया क्या हुआ है ट्रेंगल ए बी इ जो है वह किसके कॉंगुरेंट है ए सी डी के आप मुझे बताओं अगर ट्रेंगल कॉंगुरेंट होती है तो क्या होता है साइज इक्वल होती है एंगल इक्वल सब कुछ इक्वल होता है तो मैंने सिमिलर कहना है अब अगर यह मेरे पास ट्रेंगल है ए ए बी ए बी इदिया ना तो दाट मींज ए ए इस इक्वल टू ए इस इक्वल टू ए डी ट्रेंगल कॉंगुरेंट है दूसरा ए बी इस इक्वल टू ए सी है के नहीं मेरे पास अब बेटा क्या करो मेरे पास और एंगल ए क्या है इनको डिवाइड कर दूं यह यह भी कर सकते हो ए ए डी नीचे लिजा फिदर क्या देगा वन और इदर से ए सी के नीचे एबी लेगा इदर क्या देगा वान यह आप पर डिपेंड करते है जैसे मर्जी करों टीक है मैंने सीधा डिरेक्टली बस एक च तो एबी के कोर्रोस्पॉंडिंग एडी आ रहा है ना तो इधर एडी ही लिखो नहीं तो प्रॉब्लम आएगी आपको अजस्ट करने समझ आई मेरी बात तो मैंने क्या किया इधर एडी ले लिया इधर एए ले लिया कोई परक्त तो नहीं पड़ेगा अम एने डिवाइड कर दिया एडी ओवर एवी उदर से एए ओवर एसी साइट की रिशू इक्वल आगे और एंगल एए क्या है कॉमन तो ट्रेंगल क्या हों गई सिल्ट इस टियर टू एवरीवान सबको समझ आया कोई प्रॉब्लम तो नहीं तो बेटा अब आप आगे क्या करोगे मेरे पास होगे जाय थो आगे तो ट्री नमबर 7 8 9 10 ट्राइट अगरना बाकि मैंने तो घंड कल देना गी देने ओके वेटा यूवाग क्यू ट्राय ट्राय देम सो द्याट की व्लोग कल जल्दी से जल्दी कर सकें